Hello and welcome back to my channel. मैं आज आ गई हूँ फिर से आप लोगों के सामने और एक नई रेमेडी शेयर करने के लिए। जो रेमेडी है वो आप लोग बोल सकते हो फेस मिस्ट भी है और फेस टोनर भी है। वो फेस मिस्ट और फेस टोनर बनी है। थंबनेल देख के आप लोगों को पता चल गया, हाँ, ग्रीन टी का फेस टोनर या फेस मिस्ट। इसको आप लोग ऑयली स्किन वाले भी यूज कर सकते हैं और ड्राई स्किन वाले भी यूज कर सकते हैं। इसको हम लोग जो टीनेजर्स है वो भी यूज कर सकते हैं और जैसे हम लोग की एज के जो है वो भी यूज कर सकते हैं, मतलब मिडिल एज के भी लोग यूज कर सकते हैं, क्योंकि इनमें बहुत सारे बेनिफिट है जिसे इजी एंड सिंपल तरीके से ये बनाया हुआ है। कोई भी आप लोग बना सकते हो, बहुत ही सिंपल है। तो चलिए चलते इसको बना लेती हूँ।
Green tea toner बनाने के लिए मेन इंग्रेडिएंट्स है ग्रीन टी। तो ये ग्रीन टी मैंने ले लिया है। ग्रीन टी क्या करता है, फाइट करता है प्री मैच्योर एजिंग से और रिड्यूस करते हैं रेडनेस एंड इरिटेशन से, और एक्ने में भी बहुत अच्छा काम करता है। और ग्रीन टी है एंटीऑक्सीडेंट, मतलब ये टॉक्सिन रिलीज करने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहते हैं। और यहाँ पे लिया है aloe vera gel. Aloe vera gel skin में नमी रखने में और स्किन को हाइड्रेट रखने में बहुत ही ज़्यादा सहायता करती है। और उसके साथ साथ यहाँ पे कोलाजन प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा होता है, जिससे कि हमारे स्किन में रिंकल्स कम आते हैं। और एलोवेरा बहुत ही हीलिंग का काम करते हैं। तो ये एलोवेरा और ग्रीन टी जो है एक साथ में ड्राई स्किन में भी काम करते हैं, ऑयली स्किन में भी काम करते हैं। तो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है ग्रीन टी और एलोवेरा जेल की। और यहाँ पे जो चाहिए वो है हमारा पानी। एक कप पानी मैंने ले लिया है और इससे मैं एक पैन चढ़ा दूंगी गैस के ऊपर और वहाँ पे मैंने पानी डाल दिया है। और उसके बाद मैंने दिखाना भूल गई, यहाँ पे मैंने एक पाउच मैंने डाला है ग्रीन टी के और इसको मैंने अच्छे से उबाल लिया है। और उबालने के बाद इसको मैं थोड़ी देर के लिए छोड़ दूंगी ताकि इसका जितना भी एक्सट्रैक्ट है वो निकल के पानी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसको मैं कुछ देर तक ठंडा होने के लिए रख दूंगी। और यहाँ पे लिया है मैंने एक चम्मच भर के एलोवेरा जेल। नॉर्मली मैंने पतंजलि की एलोवेरा जेल ही लिया है, आप लोगों ने देखा है। तो एक चम्मच मैंने एलोवेरा के जेल लिया है और एलोवेरा के जेल को मैंने एक बाउल में बहुत अच्छे से फेंट लूँगी ताकि ग्रीन टी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसको मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है क्योंकि ग्रीन टी के साथ एक साथ वो मिल जाए। बस अब मैंने ग्रीन टी मेरा ठंडा हो गया है, उसका पूरी एक्सट्रैक्ट निकल के आ गई है पानी के साथ। तो मेरा ग्रीन टी पूरा बन के रेडी हो गया है। अब इसको मैं ठंडा करूंगी और भी थोड़ा सा ठंडा, बिल्कुल ठंडा कर लूँगी। और उसके बाद इसके साथ जो एलोवेरा था, एलोवेरा उस बोल से लेके इसमें मिला लूँगी, बहुत अच्छे से मिला लूँगी ताकि लम्स ना जमे, लम्स ना हो। तो बहुत अच्छे से मैंने मिला लिया है।
और जो बोल में थोड़ा बहुत एलोवेरा बची थी वहाँ से भी मैं मिला रही हूँ ताकि पूरा मेरा एक चम्मच का एलोवेरा इसके साथ घुल मिल जाए। एलोवेरा बहुत ही अच्छा काम करता है स्किन के ऊपर, जैसे मैंने बताया नमी बरकरार रखती है, बहुत अच्छा हाइड्रेशन की काम करती है, कूलिंग का काम करती है, सूदिंग इफेक्ट देती है, कमिंग होती है, रेडनेस इरिटेशन से बचाती है स्किन को। तो ये कोई भी स्किन वाले इसको यूज़ कर सकते हैं। और ग्रीन टी बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, ये स्किन से टॉक्सिन रिलीज़ करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आप लोगों ने देखा कितना आसानी से बन गया है ग्रीन टी वाला टोनर।
रेडी हो गया हमारा ग्रीन टी का फेस मिस्ट और टोनर, जो भी आप लोग बोल सकते हो। तो आज की वीडियो यहीं तक, फिर मिलूंगी नई किसी ब्यूटी टिप्स के साथ, नई किसी ब्यूटी रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।